Hi guys, welcome back to my channel Super Beauty Desires और मैं हूँ Prejna So guys, यह जो वीडियो है यह एक informative वीडियो होने बाला है आज का यह जो वीडियो है वो मैं बना रही हूँ specially उन लेडियो के लिए जो के हैं अबब 50 की एज की तो guys, अभी आप सोच रहोंगे के मैं अपनी छोटी हूँ और उनके लिए वीडियो कैसे बना रही हूँ So guys, मैंने कुछ विमन को देखा है कुछ प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए जैसे के मैं अपनी ममी की ही बात करूँ या फिर मेरे घर में और भी जो एजिड लेडिज है मैं अगर उनकी बात करूँ तो यह जो प्रॉब्लम्स करने वाली हूँ यह एक्सर सभी को फेस करनी पड़ती है अपनी लाइफ में So यसलिए मैंने सोचा के चले आपके साथ में एक इनू इंफोर में इंफ़र 1950 वीडियो जरूर शेयर करना चाहिये आगर आपके घर में अगर आपके लुए ममन मा को फेस को प्रॉब्लम हो रही है पर आपके घर में और भी जो एजिड लेडिज है उनको अगई उन तर यह फेस कोरो पॉपल्लम हो रही है कुछ मंस पहले की बात है तो मेरी जो ममा है वो बहुत जादा एक ऐसी प्रॉब्लम को फेस कर रही थी जो कि हर एक लेडी की लाइप में ये प्रॉब्लम जरूर आती है तो उनको suddenly क्या होता था कि बहुत जादा स्वेटिंग उनके पेस पे आ जाती थी या फिर ओवरॉल बॉड़ी में बहुत जादा स्वेट वो फील करती थी और भी उनको बहुत जादा परिशानी आने लगी जैसे कि बीकनेस हो गई उनकी बॉड़ी में और मतब लेग्स पें करने लगे जोइंस में पें होने लगा वो जब यह सारी प्रॉब्लम को फेस कर रही थी तो हमने सुचा कि चलिए उनको डॉक्टर को जरूर रेपर करा दें बिकास ऐसे ही युनोव इस सारी प्रॉब्लम को घरपे बैठके जहेलना इस नोट गूड बिकास हो सकत है कि आप एक लेडी अपनी एक एज होती है उसको क्रॉस करती है तो उसके बाद में उसका मैनोपॉस आना बिल्कुल लाजबी है तो इस वज़े से जो है उनको साइट इफेक्ट सी सारे देखने की फ्ली मिल रहे थे कि पूरो ओवर और बॉडी में स्ट्ट आ जाता था जाता था इस दौर से उनको पता होगा जब लेडी का मैनोपॉस का पीरियर्ड है वह पास में आता है तो बहुत जाता प्रॉब्लम्स हो जाती है अब कुछ को अगर मैनोपॉस के बारे में नहीं पता है तो लेट मी क्लियर यू आट मैनोपॉस एक ऐसी यूनो स्टेज होती है विमन जाते हैं तो उन फॉर्मोनल चेंजेस की बज़े से आपकी ओवराल बॉडी में रियक्शन चाले हो जाता है जिसकी बज़ेसे आपकी पूरी बॉडी जो है बहुत सवेट करने लग जाती है वीकनेस आ जाती है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है आप भी बिल्कुल जो कि है एवर्टीन का मेनोपॉजल रिलीव यह ऐसी टैबलेट्स है अगर वह लेडी कंजूम करती है जिसका मेनोपॉज आने बाला है तो उसको काफी हद तक रिलीव मिलता है जो उसको मतलब प्रॉब्लम्स हो रही है वह काफी हद तक कम हो जाती है तो लेक मी टेल यू अगर चीज को करना चाहते है तो अपनी डॉक्टर से जरूर कर लें चलें स्टार्ट करते हैं तो यह इस तरीके के काट्बूड के पैकेजिंग में है अवर्टीन मेनोपॉजल रिलीव और यह पूरा इसके अंदर बॉक्स दिया गया है जो मैं भी आपको शो करूंगी अं जादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो गई थी एस्ट्रोजेन एंड हॉर्मोनल इंबैलेंस तो इस ताइम पे जो हॉर्मोनल इंबैलेंस होता है उसमें भी काफी सदा रिलीव देता है तो जब मैनोपॉजल सिंटम्स जो और मैनोपॉजल सिंटम्स होते हैं जो कि वो रिलीव दिलाता है तो यह इसमें इस तरीके का एक बॉक्स मिलता है जो कि इसमें रखी हुई है टैबलेट और यह जो टैबलेट से वो कंजूम करी जाती है अब क्या है इसमें कुछ प्रिकॉशन भी है जो कि आपको अपने डॉक्टर से एक पूच के बिलकुल लेना चाह कि अपको इसमें प्रिफर करें आपको उससरी के से लिया नहीं है मैं इसके जो है इंग्रीडेइंट आपको कुछ बता देती हूं जो कि काफी कॉसे इंट्रेस्टिंग है आपने देखा होगा कि जो गुयूमन से रिलेक्स प्रॉबलम होती है वह मैं अक्सकर कि यह वाले हैं वो mix करे जाते हैं सबसे पहले शातावारी extract मिला गया इसमें शत्हट पुष्पा extract मिला गया है चंद्रशूर extract मिलाए गया है शंक पुष्पी मिलाए गया है जटा मासी मिलाए गया है and then vegetarian कुछ इसमें extracts मिलाए गये हैं So yes guys, यही था मेरा आज का वीडियो, अगर आपको पसंद आया हो, तो hit like करना और share करना अपने friends के साथ में, मैं मिलूंगी किसी और वीडियो में, bye bye